नमस्कार दोस्तों, होली के पिछले वीडियो में हमने खोआ बनाना देखा था। आज इस वीडियो में उसी खोए का प्रयोग करके हम गुजिया बनाना देखेंगे। उत्तर भारत के लगभग हर घर में होली के अवसर पर यह गुजिया बनाई जाती है। इसमें मैदे में थोड़ा देसी घी डालिए और उसे गूंथिए, साथ में दूध डालकर भी गूंथिए। मैदे में दूध और घी डालकर गूंथने से इसमें करारापन यानी कि क्रिस्पीनेस आती है। आपको आटा काफ़ी हार्ड गूंथना होता है, इसमें पानी की मात्रा कम से कम रखनी होती है। इसके अलावा मर्दाने हाथों से भी ताकत लगा करके इसे गूंथना होता है। आगे का सारा काम एक टीम वर्क से ही हो सकता है। आप अकेले करेंगे तो परेशान हो जाएंगे, इसलिए आप अपने पड़ोसियों को, रिश्तेदारों को या अपने मित्रों को इस काम के लिए ज़रूर बुलाएं। साथ ही जब उनके घर गुजिया बन रही हो तो उनके घर बनवाने ज़रूर जाएं। एक सिंपल लॉजिक है, तू मेरी खुजा मैं तेरी खुजाऊं। और लीजिए, ललिता जी ने लोइयां बनानी शुरू कर दी हैं और वारुणी जी ने उन लोइयों से पूरियां बेलनी शुरू कर दी हैं। और मैं इंतज़ार कर रहा हूं कब ये पूरियां बने और मैं कब उन्हें गुजिया का आकार दूं। और लीजिए दोस्तों, मेरे हाथ में बेली हुई पूरी आ गई हैं और मैं अब उसे सांचे में रखकर उसके अंदर भरी जाने वाली गुली यानी कि मसाले को भरकर इसको गुजिया का आकार दे दूं। इस गुली यानी कि इस मसाले को बनाने के लिए हमने अपने पूर्व में बनाए हुए खोए में भुनी हुई सूजी और विभिन्न प्रकार के मेवा जैसे कि काजू, बादाम, किशमिश, कोकोनट पाउडर आदि का प्रयोग किया है। हमने अपने खोए को बनाते समय चीनी का प्रयोग किया था, अतः अब चीनी या बूरे को मिलाने की आवश्यकता नहीं है। गुजिया बनने के बाद इसे एक साफ़ सुथरे कपड़े पर रखकर इसे ढकते जाएं ताकि यह जल्दी से सूखे नहीं। पूरी का बचा हुआ हिस्सा पुनः प्रयोग के लिए वापस चला जाएगा। और लीजिए, हमारी टीम में कुछ लोग और भी जुड़ गए हैं और हमारा काम अब पहले से कहीं तेज़ी से होने लगा है। और धीरे-धीरे हमारी बनाई हुई गुजियाओं की संख्या बढ़ती जा रही है। पूरी बनाकर उसमें यह मसाला यानी कि गुली भरकर इसे इस सांचे में दबा देना है और शेष गूंथे हुए मैदे को वापस प्रोसेस के लिए भेज देना है। और ये लीजिए, हमारी बनाई हुई गुजियाँ तलने के लिए तैयार हो गई हैं।
कढ़ाई में तेल के पर्याप्त रूप से गर्म हो जाने पर एक एक कर gujiya इस कढ़ाई में धीरे से डालनी है और इसे हल्की आंच पर भूरा होने तक पकाना है। gujiya को तलने का काम संभाला है हमारे पीयूष जी ने और इन्हें इस काम में विशेष महारत हासिल है। आप भी चाहें तो उनकी सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। और ये लीजिए, हमारी gujiya तैयार हो गई हैं और मेरे मुंह में तो इन्हें देखकर ही पानी आ रहा है। और यदि आपके मुंह में भी इन्हें देखकर पानी आ रहा हो तो इस वीडियो को अवश्य लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। कोरोना काल में घर में रहिए, gujiya बनाइए और सुरक्षित रहिए। अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए
नमस्कार, जय हिंद।